बुद्ध पूर्णिमा पर लग रहा है चंद्र ग्रहण, इस दिन भूल से भी न करें पांच गलतियां। इस बार बुद्ध पूर्णिमा पर साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लग रहा है। चंद्र ग्रहण रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट से रात एक बजकर दो मिनट तक रहेगा। चंद्र ग्रहण की अवधि चार घंटे पंद्रह मिनट की होगी। ऐसे में बुद्ध पूर्णिमा पर लोगों को कुछ विशेष गलतियां करने से बचना होगा। नंबर एक, पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है और कहते हैं भगवान विष्णु की पूजा करते समय उन्हें तुलसी अर्पित करना शुभ होता है। इस दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। बुद्ध पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण लगेगा और इस दिन मांसाहार और शराब का सेवन भूल कर भी न करें, ऐसा करना अशुभ होता है। चंद्र ग्रहण के दिन गर्भवती महिलाओं को खास सावधानी बरतनी चाहिए। ग्रहण के दौरान सोने से बचें और घर से बाहर न निकलें। इसके अलावा चाकू छुरी जैसी चीज़ों को भी इस्तेमाल न करें। इस दिन किसी से भी विवाद न करें और अपशब्द न करें। खास तौर पर बुजुर्गों का गलती से भी अपमान नहीं करना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान खाना पीना वर्जित होता है और इस बार ग्रहण रात में लगेगा, इसलिए दही का सेवन न करें। दही का सेवन करने से धन की हानि हो सकती है। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें। स्नान करने के बाद सूर्य के मंत्र का उच्चारण करें और सूर्य देवता को जल चढ़ाएं। फिर भगवान विष्णु का अवतार माने जाने वाले भगवान बुद्ध की पूजा करें। इस दिन तिल का तेल का दीपक जरूर जलाएं और तिल का दान अवश्य करें। अगर आप इस दिन व्रत रखते हैं तो एक समय ही भोजन ग्रहण करें। हमें अपना प्यार दुलार देने के लिए दोस्तों कृपया एक लाइक और एक शेयर और एक सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।